हे दोस्तों, अभी मैं कुछ बड़े बड़े हस्तियों के नाम लेने वाला हूँ। आप बताना इनमें से आप कितने लोगों को जानते हो और प्लस सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इन सभी के अंदर एक चीज कॉमन है, वो क्या कॉमन चीज है आप मुझे जरूर बताना। पहले ही कमेंट कर देना, उसके बाद मैं आंसर तो दे ही दूंगा। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सचिन बंसल, बिन्नी बंसल, मुकेश बंसल, रोहित बंसल, पीयूष बंसल, मनमोहन अग्रवाल, दिनेश अग्रवाल, भावेश अग्रवाल, गौरव अग्रवाल, रितेश अग्रवाल, अनुपम मित्तल, अजीम प्रेमजी, मुकेश अंबानी, गौतम अडानी, पंकज पटेल। बताओ इन सभी लोगों में क्या चीज़ कॉमन है? ये सभी लोग आप बोल सकते हो एंटरप्रेन्योर्स है, ये सभी लोग काफ़ी सक्सेसफुल है, लेकिन एक और चीज़ है, ये सभी लोग आप बोल सकते हो गुजराती नहीं तो मारवाड़ी है। देखो इंडिया में हमारे पास बहुत डाइवर्सिटी है, अलग अलग धर्म जात के लोग हैं, लेकिन जब भी पैसों की बात आती है ना तो इंडिया में सबसे पहले नाम आता है यूजुअली Gujrati's और Marwadis का, क्योंकि इनकी पॉपुलेशन इंडिया में बस आप बोल सकते हो एक से दो परसेंट तक ही है। उसके बाद भी इंडिया के सभी टॉप अमीरों की लिस्ट में इनका नाम देखना हमेशा बहुत ज्यादा होता है। ये लोग बहुत सक्सेसफुल होते हैं, टॉप क्लास बिजनेसमैन होते हैं, और कईयों के तो मैंने नाम लिए भी नहीं है, बट स्टिल आप सर्च करोगे तो आपको मिल जाएंगे। क्यों ऐसा है? क्यों ये कम्युनिटी इतना अच्छा कर रही है बिजनेस में, और वो भी बस इंडिया में ही नहीं, वर्ल्ड वाइड। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको पता है यूएस में सिर्फ एक परसेंट पॉपुलेशन इंडियंस की है, जो कि होते हैं ऑलमोस्ट थर्टी लैक्स। उसमें भी बहुत छोटी सी कम्युनिटी है गुजरातीज की, पटेल कम्युनिटी। और हैरानी की बात यह है ना कि ये जो छोटी सी कम्युनिटी है वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस रखता है, क्योंकि ये यूएस के आधे से ज्यादा मोटल के बिजनेस को ओन करते हैं। देखो नाइनटीन सेवेंटी के पहले Patel's यूएस में थे भी नहीं, और ये लोग जब यूएस में शिफ्ट हुए तब इनके पास ज्यादा पैसे भी नहीं होते थे बिजनेस करने के लिए, लेकिन वही उन्होंने ऐसा बिजनेस आज खड़ा कर दिया है जिसकी वैल्यूएशन फोर्टी बिलियन डॉलर से भी ज्यादा की है, जो हर साल 725 मिलियन डॉलर्स टैक्स दे रही है उनकी गवर्नमेंट को, और दस लाख से ज्यादा अमेरिकन को हायर कर रहे हैं वो लोग। सोचने वाली बात है कि ऐसे अनजान देश में जहाँ की भाषा भी एकदम अच्छे से उन्हें नहीं आती थी, वहां पे उन्होंने इतना बड़ा बिजनेस कैसे बना लिया। देखो बात ये थी ना कि यूएस से पहले गुजरातीज युगांडा में बहुत अच्छा काम कर रहे थे, लेकिन जब वहां पे एक नई गवर्नमेंट आई और उन्होंने देखा कि यार ये दूसरे देश के लोग इतना अच्छा कर रहे हैं हमारी कंट्री में, तो उन्होंने क्या किया कि उनकी सारी चीजों को जब्त कर लिया और उन्हें उनके देश से निकाल दिया। इसके बाद जब वो लोग यूएस पहुंचे तब यूएस में ना वियतनाम की वॉर चल रही थी। मोटल का जो बिजनेस था वो पूरी तरीके से बंद हो चुका था। मोटल ओनर्स के पास इतने पैसे ही नहीं थे कि वो बिजनेस को प्रॉपरली रन कर पाए, लोगों को हायर कर पाए उससे अच्छे से मेंटेन करने के लिए। तो बेसिकली तब जो प्रॉपर्टीज थी ना वहाँ की, वो काफी सस्ते में मिल रही थी, लोग सेल कर रहे थे अपने बिजनेस को, और Patel's को ये बहुत अच्छा मौका दिखा। जिसके बाद उन्होंने क्या किया कि अपनी सारी जमा पूंजी लगा के उन्होंने उन मोटल्स को खरीदना स्टार्ट कर दिया। और अच्छी बात ये थी कि उसके लिए उनको बैंक से हेल्प भी मिल रही थी, काफी अच्छा खासा लोन उनको मिल रहा था बैंक से, जिसकी हेल्प से फिर उन्होंने मोटल्स को खरीदना स्टार्ट किया, वहां के सारे एम्प्लॉइज को निकाल दिया और उनके बदले में अपने ही परिवार वालों को, अपने ही घर वालों को रख लिया काम पे, जिससे दो चीजें हुई, एक तो ओवरहेड कॉस्ट कम हुआ, प्लस उनको रहने की अच्छी जगह भी मिल गई, because वो लोग उस मोटल में ही रहते थे। और ऐसी कई सारी इंटरेस्टिंग और समझदारी वाली चीजें उन्होंने की, जिसकी वजह से उन्होंने इस मोटल की इंडस्ट्री को डोमिनेट कर दिया। देखो गुजराती है ना कई सारे बड़े बड़े अच्छे अच्छे प्रिंसिपल्स का यूज करते हैं जो उन्हें बिजनेस में आगे बढ़ने में हेल्प करती है। आज मैं आपको dhandho investor इस बुक से बताने वाला हूँ कि कैसे गुजराती जो होता है ना वो लोग कम से कम रिस्क लेते हुए बड़ी से बड़ी चीजें कर पाते हैं, ऐसे बिजनेस कर पाते हैं जिसके अंदर उनका लॉस बहुत कम होता है और प्रॉफिट बहुत ज्यादा होता है, और कैसे आप उस चीज को रेप्लिकेट कर सकते हो उनसे सीख के। आज मैं आपके साथ गुजरातियों के ही सात ऐसे इंपॉर्टेंट लेसन शेयर करने वाला हूँ, बिजनेस लेसन, जो आपको भी उनकी तरह बिजनेस में बहुत आगे बढ़ने में हेल्प करेगा। इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बहुत काम का वीडियो होने वाला है। ठीक है, पहला लेसन बहुत छोटा सा सिंपल सा है, जिसे बोलते हैं Focus On Arbitrage.
तो आपने एक चीज नोटिस करी होगी कि गुजराती ये लोग है ना, ये लोग अलग अलग जगह जा रहे हैं, लोग इंडिया छोड़ के भी कई अलग अलग जगह जाते हैं। ऐसी जगह जाते हैं जहाँ की जो पैसे की वैल्यू होती है जो इंडिया के कंपैरिजन में ज्यादा होती है। आपने एक कहावत सुनी होगी ना कि डॉलर्स में कमाना और फिर रुपीज में खर्च करना, ये बहुत ज्यादा समझदारी होती है। क्यों समझदारी होती है? Because एक कॉन्सेप्ट है जिसे बोलते हैं the power of arbitrage. आपने देखा होगा बहुत सारी चीजें दुनिया के एक हिस्से में काफी सस्ती मिलती है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप देखो चाइना में जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन होती है ना वो काफी सस्ती मिलती है, बट वही मशीन जब इंडिया में आप खरीदने जाओगे तो वो काफी महंगी मिलती है। इसीलिए लोग क्या करते हैं, कई बार लोग चाइना से चीजें खरीदते हैं और फिर इंडिया में आके उसे बेचते हैं और बीच का जो प्रॉफिट बचता है वो उससे कमाते हैं। ये तो हो गया चलो फिजिकल प्रोडक्ट की बात। वो बताते हैं कैसे यूएस में ना बहुत बड़े बड़े क्लाइंट्स हैं जो डॉलर्स में पे करते हैं, और अगर आप उनके काम करवाते हो और उनके कामों के लिए इंडियंस को, बांग्लादेशीज को, पाकिस्तानीज को हायर करते हो तो आप उनसे बहुत सस्ते में काम करा के यूएस वालों से बहुत महंगा चार्ज करके बीच का बहुत सारा अच्छा प्रॉफिट बचेगा वो कमा सकते हो। Four hour work week book के अंदर भी यही चीज के बारे में बताया गया, पावर ऑफ Arbitrage, जिसे गुजराती काफी अच्छे से यूज करते हैं और आपको भी यूज करना आना चाहिए अगर आपको एक अच्छा बिजनेसमैन बनना है तो। सेकंड लेसन है buy simple businesses with slow rate of change. एक बार जब जेफ बेजोस को उनके शेयर होल्डर्स ने सवाल किया कि आने वाले दस साल के लिए आपने क्या बिजनेस प्लान बनाया है, because वक्त देखो हमेशा बदलता जा रहा है, अलग अलग चीजें होती जा रही है, तो आप कौन सी चीजों पर फोकस कर रहे हो? इसके ऊपर जेफ बेजोस ने एक बहुत इंटरेस्टिंग सी बात बोली। उन्होंने कहा कि देखो मैं ना उन चीजों पर फोकस नहीं कर रहा हूं जो आने वाले दस सालों में चेंज होगी, बल्कि मैं उन चीजों पर फोकस कर रहा हूं जो आने वाले दस सालों में कभी चेंज नहीं होगी, जैसे कि फास्ट डिलीवरी करना या फिर लोवेस्ट प्राइस पे अपने सामान को बेचना। देखो आने वाले दस साल में कभी नहीं होगा कि लोग बोलेंगे कि नहीं नहीं मेरे को जल्दी डिलीवरी मत दो बल्कि लेट डिलीवरी दो, टाइम लगेगा तो मजा आएगा, या फिर नहीं नहीं मुझे सस्ते प्रोडक्ट मत दो, मुझे महंगे प्रोडक्ट दो। ये चीज आज भी सेम है और आने वाले दस साल बाद भी ये चीज सेम ही रहेगी। इसीलिए मैं उन चीजों पर फोकस कर रहा हूँ जो चेंज जल्दी नहीं होगी। इसलिए अगर आपको एक स्मार्ट बिजनेसमैन बनना है ना तो आप उन चीजों पर फोकस करो जो आपको लगता है कि जो आने वाले टाइम में चेंज नहीं होगी। जैसे कि कोका कोला आप देख सकते हो, कोका कोला जो कंपनी है वो सौ साल से भी ज्यादा पुरानी है, बट स्टिल आज भी वो काम कर रही है। क्यों? Because उनको एक सिंपल सी चीज पता थी कि लोगों को प्यास लगती है, लोगों को शुगर की जो सब्सटेंस होते हैं वो पीने बहुत मजा आता है, और ये चीज आज भी सही है, आने वाले दस साल में भी सही होगी, because हमारा ब्रेन ऐसा हार्डवायर्ड है कि शुगरी चीज पसंद आती है, इसलिए आज भी उनका बिजनेस टिक पा रहा है, because उनका बिजनेस सिंपल है और स्लो चेंज हो रहा है। ऐसे ये लेसन आपको भी अप्लाई करना है अपने बिजनेस के लिए, अपनी लाइफ के लिए। नेक्स्ट लेसन है buy distressed business in distress sector. देखो लक्ष्मी मित्तल जी जो है ना वो काफी स्मार्ट बिजनेसमैन है। जब भी कोई उन्हें फैक्ट्री सस्ते में मिलती तो उसे खरीद लेते और पूरी एफिशिएंसी के साथ रन करते, जो फिर उन्हें अच्छा प्रॉफिट कमा के देती। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल उन्होंने एक बार कजाकिस्तान में एक डील करी जिसमें उन्होंने स्टील की मिल को बाय किया ना। जब उन्होंने इस चीज को खरीदा ना, इस प्लांट को, तब वो चल तो रहा था लेकिन उनकी जो परफॉर्मेंस थी वो काफी ज्यादा खराब थी। इतनी खराब थी कि उनके जो ओनर्स थे ना वो उनके वर्कर्स को सैलरी भी नहीं दे पा रहे थे और कुछ ही महीनों में वो प्लांट बंद होने वाला था। लेकिन तभी लक्ष्मी मित्तल जी ने क्या किया कि उन्होंने कजाक गवर्नमेंट के साथ ऐसा डील साइन करी और वो प्लांट को फ्री में खरीद लिया, और ये डील गवर्नमेंट ने खुशी खुशी साइन भी कर ली। क्यों? Because उनको पता था कि अगर वो ये नहीं बेचेंगे ना तो वो सालों साल तक वो मिल बंद रहेगी, लोग बहुत सारे लोगों की जॉब्स जाएगी और वो जगह वेस्ट होगी। तो गवर्नमेंट के लिए भी एक फायदे का डील ही लगी, जिसके बाद उन्होंने लक्ष्मी मित्तल जी को एक कंडीशन के साथ वो मिल दे दी। उन्होंने कहा कि हमारे जितने भी वर्कर्स है ना, उनको आपको निकालना नहीं है, उनको सारे लोगों को रिटेन करना है और मंथली सैलरी देनी है। ना ये चीज लक्ष्मी मित्तल जी ने करी भी, और बस इतना ही नहीं, उन्होंने बस कुछ ही महीनों के बाद उस प्लांट को प्रॉफिटेबल भी बना दिया। ऐसे ही सिमिलरली 1992 में भी मैक्सिकन गवर्नमेंट से उन्होंने एक स्टील की मिल को खरीदा 200 मिलियन डॉलर्स में, जिसको सेटअप करने के लिए गवर्नमेंट ने 2 बिलियन डॉलर्स लगा दिए थे। मतलब उन्होंने 90% डिस्काउंट में उस चीज को खरीद लिया। ऐसे ही देखना आप जो समझदार इन्वेस्टर होते हैं ना, वो लोग ना हमेशा इस पे फोकस नहीं करते कि उनको फ्यूचर में कितना प्रॉफिट मिलेगा, वो लोग इस पे ज्यादा फोकस करते हैं कि राइट now उनको कितने डिस्काउंट में वो चीज मिल रही है। ये चीज वॉरेन बफेट भी बताते हैं, उनके जो मेंटर है द इंटेलिजेंट इन्वेस्टर बुक के अंदर भी बताते हैं कि अगर कोई घर है जो नॉर्मली आज के टाइम पे ही 50 लाख में जा रहा है, लेकिन अगर कोई इंसान वही घर आपको 40 लाख में दे रहा है किसी रीजन की वजह से, तो ये डिस्काउंटेड डील है, ये लेना आपके लिए बहुत समझदारी है कंपेयर टू ऐसे डील लेने की जो 50 का तो मिल रही है, नॉर्मल रेट ही है, लेकिन फिर आप सोच रहे हो कि फ्यूचर में बढ़ेगा 60 लाख का होगा तब प्रॉफिट कमाऊंगा। नहीं, एक समझदार इन्वेस्टर वो होता है जो खरीदते वक्त ही प्रॉफिट में आ जाए, जैसा लक्ष्मी मित्तल जी ने किया, और ऐसा चीज आपको भी करनी चाहिए। नेक्स्ट लेसन है invest in copycat businesses not in investor. अगर आप गूगल पे जाके सर्च करोगे मैकडोनल्ड के फाउंडर कौन थे, तो कई बार आपको ना नाम ऊपर आ जाएगा रे क्रॉक का, जबकि एक्चुअली में उनके इन्वेंटर थे मैकडोनल्ड ब्रदर्स, और रे ने तो बस उनकी कंपनी के राइट्स उनसे ले लिए थे, जिसके बाद उन्होंने कंपनी को बहुत बड़ा बनाया। ऐसे ही कई कंपनीज होती है ना जो एक्चुअली में कुछ नया इन्वेंट नहीं कर रहे होते हैं, वो बस किसी से इंस्पायर होके वही सेम चीज करते हैं, जिसके बाद लेकिन वो लोग बहुत अच्छा भी कर लेते हैं। जैसे कि इंडिया में आज के टाइम पर बहुत सारी ई कॉमर्स कंपनी स्टार्टअप है जिन्हें गुजराती मारवाड़ियों ने स्टार्ट किया है। जैसे कि फॉर एग्जांपल फ्लिपकार्ट, जो दो मारवाड़ी बिजनेसमैन सचिन जी और विनीत बंसल जी ने बनाई है, वो रन करते हैं। मिंत्रा को मुकेश बंसल जी ने स्टार्ट किया, स्नैपडील को रोहित बंसल जी ने, लेंसकार्ट को पीयूष बंसल जी ने, ओला को भाविश अग्रवाल ने, इंडिया मार्ट को दिनेश अग्रवाल, शॉपक्लूज को संदीप अग्रवाल, ओयो को रितेश अग्रवाल, नापतोल को मानू अग्रवाल। ऐसे आपको कई सारे एग्जाम्पल्स दिख जाएंगे जो इंस्पायर होकर बनाए गए हैं। बिकॉज देखो, इन सभी लोगों को ये चीज पता थी कि ई कॉमर्स काफी चल रहा है और जो भी कंपनीज ई कॉमर्स में अपना अच्छा प्लेटफॉर्म बना लेगी वो लोग काफी पैसे कमा सकते हैं, जिसकी वजह से आप बोल सकते हो कि आज कई सारे लोग मिलियनर बिलियनर भी बन गए हैं। ऐसी कंपनीज में काम करो जिसे आप स्मार्टली कॉपी कर सकते हो और रन कर सकते हो दूसरों से बेटर। नेक्स्ट लेसन है buy businesses, work in businesses with moat. तो पुराने जमाने में ना जो किले होते थे, जो मतलब मेन किला होता था जिसमें राजा महाराजा लोग रहते थे, उसके आजू बाजू ऐसे एक लेक जैसा बना दिया जाता, वाटर की चीज बना दी जाती थी और कई बार उसमें क्रोकोडाइल्स और ऐसा सब चीजें भी रख दी जाती थी। क्यों? ताकि उस कासल के अंदर घुसना दुश्मनों का पॉसिबल ना हो पाए, मुश्किल हो पाए। और इसी कॉन्सेप्ट से इंस्पायर होकर बना है वर्ड मोट। क्या आपको ऐसे बिजनेसेस पे काम करना चाहिए जिसमें दूसरों का घुसना बहुत ज्यादा मुश्किल हो। ऐसा नहीं कि अगर आप भी ये चीज चालू कर सकते हो तो दूसरे भी ये चीज आराम से चालू कर सके और आपको फटाक से कंपटीशन देने लग जाए। जैसे कि अभी रिसेंटली मैंने एक बुक के ऊपर समरी बनाई थी, द मिलियनर फास्ट लेन। अगर आप एक ऐसा रास्ता चुनते हो अमीर बनने के लिए जिस रास्ते पर हर कोई आराम से घुस सकता है, तो क्या होगा, यूजुअली वो रास्ते पर ट्रैफिक जम जाएगी और आपका जल्दी पहुंचना वहां पे मुश्किल हो जाएगा। इसलिए ऐसा लेन चूज करो जहां पे कम लोग ट्रैवल कर रहे हैं, और वो करने के लिए आपको मोट क्रिएट करने पड़ेंगे। मतलब अपने बिजनेस को ऐसा यूनिक बनाना पड़ेगा, ऐसा हटके बनाना पड़ेगा जो दूसरों के लिए कॉपी करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मुंबई में आई सी है, इसको कोई भी कॉपी नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि इनके पास गवर्नमेंट की सिक्योरिटी है, जो कि बोल सकते हो आप बहुत बड़ा मोट है। ऐसी आपके बिजनेस में भी क्या यूनिक चीज है जो दूसरे लोग नहीं कर सकते हैं, वो रहना बहुत जरूरी है। आपको ऐसी कंपनीज में इन्वेस्ट करना चाहिए, आपको ऐसी कंपनीज बनानी चाहिए। नेक्स्ट लेसन है bet heavily when the odds are in your favour. अच्छा फॉर एग्जाम्पल अगर कोई आपके साथ गेम खेलता है और बोलता है कि मैं अभी टॉस करूंगा और अगर हेड्स आया तो जितने भी तेरे पैसे हैं तो सारे मेरे को दे देना, और अगर टेल्स आया तो जितने भी मेरे पास पैसे हैं मैं तुझे दे दूंगा। मतलब बेसिकली जो जीतने का रेशियो है वो फिफ्टी फिफ्टी है। तो ऐसे गेम आपको खेलना चाहिए? वेल समझदारी होगी अगर आप नहीं खेलोगे तो। बट वहीं अगर गेम में चेंजेस आ जाए, सामने वाला इंसान बोले कि हम तीन बार टॉस उड़ाएंगे, अगर एक बार हेड आता है तो तुम नहीं हारोगे, दूसरी बार हेड आता है तो भी तुम नहीं हारोगे, लेकिन तीसरी बार हेड आएगा तो तुम हारोगे। वहीं पे अगर दूसरी तरफ एक बार टेल्स आ गया तो तुम जीत जाओगे। ना यहाँ पे जो तुम्हारे ऑड्स है जीतने के वो ज्यादा है, तो ऐसे टाइम पे आपको ज्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए पैसे और अपना टाइम। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर बताए तो Patel's लोगों ने इतना अच्छा कैसे कर पाए, because वो लोगों ने ना जब अपना बिजनेस करना स्टार्ट किया था मोटल्स का, तब उन्होंने अपना सिर्फ टेन परसेंट ही डाउन पेमेंट में दिया था और बाकी नाइन्टी परसेंट पैसे उन्होंने बैंक से उठाए थे कि अगर उनका बिजनेस फ्लॉप भी हो जाता है, कुछ प्रॉब्लम भी हो जाती है, तो उनको इतना ज्यादा लॉस नहीं होगा। आप बोल सकते हो जो उनके जीतने के ऑड्स थे ना इस फेवर में काफी ज्यादा थे, इसलिए उन्होंने ऑल इन इन्वेस्ट किया और आप बोल सकते हो बहुत बड़ा बिजनेस भी क्रिएट किया। ऐसी आप भी हमेशा ऐसा फोकस करो, ऐसे बिजनेसेस पे फोकस करो जहां पे आपके जीतने के जो ऑड्स है ना वो काफी ज्यादा है। और अगर आप ये सारी चीजों को फॉलो करोगे तो आप भी पक्का गुजरातियों की तरह काफी अच्छा करोगे अपनी लाइफ में। ऐसी अगर और भी कोई लेसन है जो आपने गुजरातियों से कभी सीखा है तो आप कमेंट करके लोगों को जरूर बताना, मुझे भी जरूर बताना, मुझे भी काफी अच्छा लगता है उनसे सीखने। शेयर करना इस वीडियो को सभी लोगों के साथ ताकि वो भी गुजरातियों से चीजें सीख सके, खुद भी आगे बढ़ सके और हमारे देश को भी आगे लेके जा सके। और अगर प्लस ऐसी इंटरेस्टिंग बुक की समरीज आप फ्री में हर संडे लेते रहना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना। मैं आपके लिए हर संडे ऐसी अमेजिंग बुक समरीज लेके आता रहूंगा फ्री में, ठीक है। ओवीबी प्लेटफॉर्म अगर आपने अभी तक चेकआउट नहीं किया तो कर लो। दो सौ रुपये पर मंथ था लेकिन वो ऑफर खत्म हो गया है, अब चार सौ रुपये पर मंथ ऑफर है। तो अगर आप अभी भी लेना चाहते हो तो ले सकते हो। आने वाले टाइम पे पता नहीं हम वापस ऑफर लाएंगे कि नहीं, बट अगर आप सब्सक्रिप्शन मॉडल का फायदा उठाना चाहते हो तो अभी भी जाके ले सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाना। Finally thanks for watching.